हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Everyday New में। दोस्तों Rrb ALP technician और जूनियर इंजीनियर के छात्रों की Joining और ट्रेनिंग के रिगार्डिंग लेटेस्ट ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है। जी हां दोस्तों, टोटल सोलह सौ उनहत्तर ALP प्लस तीन सौ चौवन JE वाले छात्र हैं जिनकी Joining की Registry List RRB की तरफ से जारी कर दी गई है और इनकी Joining की फुल अपडेट आ चुकी है। इसके बाद फ्रेंड्स गोरखपुर जोन से 180 ALP वाले छात्र हैं जिनकी Joining की अपडेट आई हुई है। फ्रेंड्स इनकी Joining letter एक साथ भेजी गई है, 11 अगस्त से इनकी Joining स्टार्ट होने जा रही है। मिनिस्ट्री ऑफ railway की तरफ से Training Re-Opening के रिगार्डिंग एक ऑफिशियल नोटिस लेटेस्ट में जारी कर दिया गया है। तो आइए एक एक करके सारे ऑफिशियल अपडेट को देखते हैं। इससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिएगा railway भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। तो ये रही फ्रेंड्स Joining की फर्स्ट अपडेट जो कि वेस्टर्न railway की तरफ से जारी की गई है। देखिए गोरखपुर जोन के टोटल 479 कैंडिडेट्स थे जिनको डाइवर्जन पैनल के थ्रू वेस्टर्न railway अलॉट हुआ था और वहां से सभी कैंडिडेट के डिवीजन अलॉटमेंट हो चुके थे। उसमें से जिनको BCT Mumbai central division allot हुआ था 180 छात्रों के अभी एक साथ Joining letter जारी कर दिए गए हैं। देखिए friends, western railway divisional railway managers office Mumbai central Mumbai dated 29/7/2020, subject recruitment to group C post in apprentice assistant loco pilot diesel electrical. यहाँ पे देखिए you are hereby offered as appointment as apprentice assistant loco pilot. और इसके बाद ट्रेनिंग के बारे में मेंशन है कि सबसे पहले तो आपको ट्रेनिंग में जाना होगा फाइनल पोस्टिंग से पहले। अ, इसके बाद देखिए ट्रेनिंग में फेल करते हो तो जो रूल्स है उसके अकॉर्डिंग बताया गया है कि सेकंड चांस भी यूआर ओबीसी को दिया जाएगा और जो एससी एसटी वाले कैटेगरी के कैंडिडेट होंगे थर्ड चांस भी इनको दिया जाएगा पास करने के लिए। इसके बाद इंडेमनिटी बॉन्ड, एग्रीमेंट बॉन्ड भी आपको बनवाने होंगे और भी आप लोग देख सकते हो जो अदर यहाँ पे सारा कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है। अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं फ्रेंड्स Joining के समय वो यहाँ पे मेंशन किया गया है चेकलिस्ट में। देखिए फर्स्ट में है मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट, इसके बाद है दोस्तों यहाँ पे बी में certificate of date of birth school leaving. तो certificate of date of birth है या फिर स्कूल लिविंग लेके जाइएगा, वरना नहीं है तो एडमिट कार्ड भी आप लोग लेके जा सकते हो या फिर टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट है उससे भी ये लोग वेरीफाई कर लेंगे। का certificate S C S T OBC का, तो जिनके पास नहीं है वो जरूर बनवा लीजिएगा क्योंकि ओरिजिनल मांगा जाता है, फोटोकॉपी नहीं चलेगा Joining के समय। एजुकेशनल टेक्निकल क्वालिफिकेशन जो है, जो भी आपका है दोस्तों लेके जाने हैं original photocopy, copy of PAN card, saving bank account number कोई भी नेशनलाइज बैंक का, M I C R code of the bank जो कि, अ, I F S C code, अ, आपके पासबुक पे लिखा रहेगा। इसके बाद cancel cheque of your bank, तो कैंसिल चेक भी लेके जाने हैं। इसके बाद 8 recent passport size photo, colour photographs लेके जाने हैं। अ, character certificate antecedents duly filled, जो आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट भेजा गया है और अटेस्टेशन फॉर्म सब कुछ फिलअप करके लेके जाना है। 3 सेट में अटेस्टेशन फॉर्म फिलअप करने हैं। अ, सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड जो दिया गया है उसको भी बनवा के लेके जाना है। आधार कार्ड भी ओरिजिनल आपको लेके जाना होगा। इसके बाद while reporting this office please ensure maintaining proper protocol of COVID nineteen, wearing mask, hand sanitization and keeping safe distance etcetera. तो कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन है उसको भी ध्यान में आपको बिल्कुल रखने हैं। अब देखिए जितने कैंडिडेट की Joining होने वाली है तो सभी कैंडिडेट की Joining के शेड्यूल आ चुके हैं और पूरी लिस्ट यहाँ पे जारी की गई है। Candidate to attend DRM office Mumbai central of western railway.
A L P number, name, father's name, mobile number और यहाँ पे date of attend D R M office. तो ग्यारह आठ दो हज़ार बीस सुबह दस बजे इन सभी छात्रों को बुलाए गए हैं Joining के लिए। इसके बाद नेक्स्ट कैंडिडेट है ग्यारह आठ दो हज़ार बीस दो बजे बुलाए गए हैं, तो दो शिफ्ट में इनकी Joining हो रही है। इसके बाद तेरह आठ दो हज़ार बीस को बुलाए गए हैं दस बजे। नेक्स्ट कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे देखिए दो बजे दोपहर को बुलाए गए हैं इन सभी कैंडिडेट को Joining के लिए सेम डेट में। चौदह आठ के सुबह में इनको बुलाए गए हैं और दोपहर वाला शिफ्ट में इन सभी छात्र को बुलाए गए हैं। इसके बाद नेक्स्ट लिस्ट में देखिए यहाँ पे सत्रह आठ का डेट दिया गया है फ्रेंड्स सुबह का, और इसके बाद सत्रह आठ का डेट दोपहर वाला का। इसके बाद नेक्स्ट लिस्ट में देखिए यहाँ पे अट्ठारह आठ दो हज़ार बीस सुबह दस बजे, और इसके बाद देख लीजिए टोटल यहाँ पे एक सौ अस्सी का एक सौ अस्सी कैंडिडेट हो गया। तो टोटल यहाँ पे दोस्तों अट्ठारह आठ दो हज़ार बीस तक इनकी Joining चलने वाली है। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो देखिए कुछ इस प्रकार से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे भेजे गए हैं। Office certificate of the character, तो सबसे पहले कैरेक्टर सर्टिफिकेट का परफॉर्मा इन्होंने दिया है। तो मेंशन है to be attested by two gazetted officer, तो दो गजेटेड ऑफिसर से आपको यहाँ पे अटेस्टेड करवा लेना होगा। इसके बाद नीचे देखिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, हेड ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से बनवाने हैं, तो हेड ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से इसको बनवा लीजिएगा। और ऐसे केस में फ्रेंड्स कॉलेज अगर ओपन नहीं है तब इसको आप लोग कॉन्टैक्ट वहां से कर लीजिए western railway Mumbai central division को, और गजेटेड ऑफिसर से ही सिग्नेचर लेके जाइएगा, आपका यहाँ पे Joining हो जाएगा। इसके बाद साक्ष्यांकन प्रपत्र की बात कर लें तो देख लीजिए आपके Attestation form का परफॉर्मा है, यहाँ पे फोटो लगा देने हैं। इसको फिलअप कैसे करने हैं इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से देख के अच्छे से तीन कॉपीज निकाल के दोस्तों आपको फिलअप करके वहां पे ले जाने हैं Attestation form. इसके बाद नीचे देखिए आइडेंटिटी सर्टिफिकेट का परफॉर्मा दिया जाता है, यहाँ पे आपको डेट और प्लेस दे देने हैं। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट में देखिए कोई भी एक ऑफिसर से आपको सिग्नेचर यहाँ पे ले लेने हैं, आपके बेसिक डिटेल आ जाएंगे हिंदी और इंग्लिश में, और किसी एक ऑफिसर से सिग्नेचर उनके डिटेल आ जाएंगे, प्लेस और डेट आ जाएगा, तो ये भी आपका बन जाएगा। इसको नहीं भरने हैं, ऑफिस के थ्रू भरा जाएगा। इसके बाद देखिए आर्टिकल ऑफ एग्रीमेंट, तो एग्रीमेंट बॉन्ड का परफॉर्मा यहाँ पे दिया गया है, कुछ मेंशन नहीं है कि नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पे बनाने हैं या फिर स्पेशल एडहेसिव या फिर फ्रैंकिंग पे, तो ऐसे केस में नहीं मेंशन है फ्रेंड्स, तो हंड्रेड रुपीज के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पे इस पर आप लोग बनवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। और बनवा के नीचे में आपके जो विटनेस की जरूरत होती है वहाँ पर भी सिग्नेचर करवाने होंगे, कोर्ट से बनेगा तो कोई भी वकील से आप लोग सिविल कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मिलेगा, वहां से आपका ये बन जाएगा। विटनेस की जरूरत होगी तो यहाँ पे दो विटनेस का सिग्नेचर हो जाएगा, party of the first part का यहाँ पे सिग्नेचर हो जाएगा जो कि कैंडिडेट होंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए सेकंड में देखिए यहाँ पे सेकंड पार्टी के बारे में मेंशन है जो कि फादर या फिर गार्जियन आपके सिग्नेचर कर सकते हैं, तो श्योरिटी के बारे में मेंशन नहीं है तो फादर या फिर गार्जियन यहाँ पे सिग्नेचर कर देंगे और एड्रेस यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद दो विटनेस की और जरूरत होगी तो कोई भी दो विटनेस बन जाएंगे जो यहाँ पे सिग्नेचर उनके एड्रेस और यहाँ पे सेकंड विटनेस के सिग्नेचर और यहाँ पे एड्रेस आ जाएंगे। इसके बाद ये जो स्थान है इसको खाली छोड़ देना है फ्रेंड्स, Joining ऑफिसर होंगे वहां पे सिग्नेचर करके और दो विटनेस का वहां पे सिग्नेचर वो लोग ले लेंगे। तो इस प्रकार से इनको बनवा लेने हैं। यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट का परफॉर्मा दे दिया गया है, तो इसी फॉर्मेट में आपको caste certificate S C S T या फिर ओबीसी वाले कैंडिडेट हो बनवा लीजिएगा।
डिक्लेरेशन का परफॉर्मा यहाँ पे दिया गया है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे फिलअप कर सकते हो, ये सारा डिटेल आपका बेसिक डिटेल है। इसके बाद चेकलिस्ट यहाँ पे दिया गया है, तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं सब कुछ यहाँ से पढ़ लीजिएगा और वो सारे डॉक्यूमेंट्स बनवा के आपको वहाँ पे पहुंचने हैं गिवन डेट में। चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं नेक्स्ट ऑफिशियल अपडेट की। तो नेक्स्ट Joining की अपडेट है फ्रेंड्स नॉर्थ सेंट्रल railway की तरफ से, और यहाँ से प्रयागराज डिवीजन वाले जो एएलपी और जेई के छात्र थे उनकी रजिस्ट्री पोस्ट यहाँ पे भेजी जा चुकी है, Joining लेटर भी भेजे जा चुके हैं। देखिए ऑफिशियल अपडेट आ चुके हैं, इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग ALP पीडीएफ। तो एएलपी वाले छात्रों के रिगार्डिंग यहाँ पे नोटिस डाली गई है। ये रही फ्रेंड्स Official Notice. Railway भर्ती बोर्ड प्रयागराज द्वारा सहायक लोको पायलट पद में चयनित सोलह सौ उनहत्तर अभ्यर्थियों को प्रयागराज मंडल आवंटित किया गया है। इन अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन हेतु बुलावा पत्र पंजीकृत डाक द्वारा भेज दिया गया है, यानी सभी कैंडिडेट के Joining लेटर डाक द्वारा भेजे जा चुके हैं, जिसका चालान नीचे अपलोड किया जा रहा है। और जिनके रजिस्ट्री पोस्ट है फ्रेंड्स वो नीचे दिए जा रहे हैं वेबसाइट पे ही। अभ्यर्थियों के नाम सम्मुख ट्रैक नंबर अंकित है, सभी का ट्रैक नंबर भी दिया गया है। ट्रैक नंबर से अपना कॉल लेटर ट्रैक कर सकते हैं। इन सभी अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन दिनांक सत्रह आठ दो हज़ार बीस से प्रारंभ है और सभी के अलग अलग डेट में फ्रेंड्स इनकी Joining होने वाली है। तो जैसे Joining लेटर मिले सारे डॉक्यूमेंट्स आपको बनवा लेने हैं और गिवन डेट है उस डेट में पहुंच के Joining कंप्लीट करवाना है। अब इन छात्रों की रजिस्ट्री चालान की बात करें तो देखिए यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है रजिस्ट्री चालान post of LP electrical diesel, जहां से कैंडिडेट अपना अपना रजिस्ट्री चालान देख सकते हैं और अपना कॉल लेटर भी ट्रैक कर सकते हैं, Joining लेटर ट्रैक कर सकते हैं। डेट उनतीस सात दो हज़ार बीस, रजिस्ट्री चालान call letter for the post of LP electrical diesel under CN number एक ऑब्लिक दो हज़ार अठारह। अब यहाँ पे कैंडिडेट के डिटेल मेंशन है, roll number, candidate name, father's name, category, address, registry number. तो ये जो रजिस्ट्री नंबर दिया गया है इसी से आप लोग ट्रैक कर सकते हो कि आपका कॉल लेटर या फिर Joining लेटर कहाँ तक पहुंचा है, किस पोस्ट ऑफिस तक पहुंचे हैं, और उसी के अकॉर्डिंग जैसे ही आपको मिल जाए Joining लेटर सभी डॉक्यूमेंट बनवा लेने हैं। जो एड्रेस यहाँ पे लिस्ट में दिए गए हैं फ्रेंड्स उसी एड्रेस पे आपकी Joining लेटर भेजी जाएंगी। तो अच्छा खासा कैंडिडेट का लिस्ट यहाँ पे है, सभी कैंडिडेट प्रयागराज डिवीजन वाले देख लीजिएगा यहाँ से। देखिए फ्रेंड्स टोटल इकतालीस पेजेस में सभी कैंडिडेट के लिस्ट यहाँ पे दिए गए हैं। देखिए फ्रेंड्स ये रहा लास्ट पेज जिसमें देख सकते हो 450 कैंडिडेट तक का लिस्ट है और इनके जो नंबर है यहाँ पे दिए गए हैं ट्रैकिंग करने के लिए। तो ये नंबर से लेके यहाँ तक टोटल 445 और प्लस 5 ऊपर थे, उनका मिला के दोस्तों 450 कैंडिडेट का अभी लिस्ट जारी कर दिया गया है। टोटल बात करें तो नोटिस में मेंशन है कि सोलह सौ उनहत्तर एलपी वाले छात्र हैं जिनकी Joining लेटर भेजी जा चुकी है और इनकी लिस्ट यहाँ पे अपलोड की जा रही है। लेकिन सोलह सौ उनहत्तर में से मात्र 450 कैंडिडेट का ही लिस्ट अभी देखने को मिला है फ्रेंड्स। वेबसाइट पर चेक कीजिएगा, कहीं पे नेक्स्ट कैंडिडेट का आपको नहीं मिलेगा। तो हो सकता है कि आगे आने वाले एक दो दिन के अंदर और भी जितने कैंडिडेट बचे हुए हैं उनकी भी लिस्ट यहाँ पे जारी करवा दी जाए। बाकी दोस्तों Joining लेटर डिस्पैच कर दी गई है तो उस हिसाब से Joining लेटर मिलेंगी, तो यहाँ पे आप लोग Joining के लिए पहुंचिएगा। और इसके रिगार्डिंग आप लोग चाहो तो प्रयागराज डिवीजन को कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो, वेबसाइट से नंबर या फिर ईमेल के थ्रू कॉन्टैक्ट कीजिएगा कि बाकी कैंडिडेट के डिटेल्स कब तक आ सकते हैं, क्योंकि अभी मात्र 450 कैंडिडेट ALP वाले हैं जिनके डिटेल्स अपलोड किए गए हैं। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। अब नेक्स्ट अपडेट देखिए फ्रेंड्स, जो कि आरआरबी जेई वाले छात्रों के लिए है, प्रयागराज डिवीजन से ही नोटिस चालान जेई पीडीएफ। तो जेई वाले छात्रों की यहाँ पे नोटिस दी गई है, ये रही नोटिस। रेलवे भर्ती बोर्ड प्रयागराज द्वारा JE works signal telecommunication C N W mechanical, ये सारे कुछ पद दिए गए हैं। आ, में चयनित तीन सौ चौवन अभ्यर्थियों को प्रयागराज मंडल आवंटित किया गया है। इन अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन हेतु दिनांक पाँच आठ दो हज़ार बीस से लेकर तेरह आठ दो हज़ार बीस तक बुलावा पत्र पंजीकृत डाक द्वारा भेज दिया गया है, जिसका चालान नीचे अपलोड किया जा रहा है। अभ्यर्थियों के नाम सम्मुख ट्रैक नंबर अंकित है, ट्रैक नंबर से अपना कॉल लेटर ट्रैक कर सकते हैं। अब इन छात्रों का रजिस्ट्री डिटेल्स यहाँ से देख सकते हो friends, registry detail for DV. तो ये रही जेई वाले छात्रों की registry details for DV and training of all department JE. इसमें से कैंडिडेट के डिटेल्स यहाँ पे मेंशन किया गया है फ्रेंड्स, और रजिस्ट्री नंबर यहाँ पे दिया गया है जहाँ से आप लोग ट्रैक कर सकते हो अपना अपना Joining लेटर को। तो इसमें सभी कैंडिडेट का ही दोस्तों डिटेल्स दिया गया है, तीन सौ चौवन कैंडिडेट हैं और तीन सौ चौवन कैंडिडेट के डिटेल टोटल तीस पेजेस में यहाँ पे मेंशन है। तो यहाँ पे भी आप सभी कैंडिडेट के Joining लेटर भेजे जा चुके हैं और Joining की डेट भी मेंशन है फ्रेंड्स। तो जिस डेट में बुलाया जाए उस डेट में पहुंचने हैं Joining के लिए, सारे डॉक्यूमेंट कंप्लीट करके। लास्ट पेज में यहाँ पे देख लीजिए, देखिए फ्रेंड्स तीन सौ चौवन का तीन सौ चौवन कैंडिडेट का डिटेल्स दिया गया है यहाँ से लेके यहाँ तक, और टोटल यहाँ पे कैंडिडेट के डिटेल्स आ चुके हैं, तो इनकी Joining अभी होने वाली है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की, जो कि कैंडिडेट्स की ट्रेनिंग के रिगार्डिंग है। तो ये रही friends official notice, government of India, ministry of railway, railway board. देखिए न्यू दिल्ली डेटेड इकतीस सात दो हज़ार बीस लेटेस्ट अपडेट है। ई एम पी नोटिस यहाँ पे जारी कर दी गई है। Subject standard operating procedures SOP for functioning reopening of multi disciplinary zonal training institute M D Z T I and specialised training institute after COVID nineteen. तो जो आपका ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है फ्रेंड्स, उसको ओपन करने के रिगार्डिंग एसओपी जारी कर दिया गया है, नोटिस भी आ चुके हैं। देखिए शुरू में आपके यहाँ पे गाइडलाइंस जारी किए गए थे दोस्तों ट्रेनिंग री ओपन करने के लिए। Accordingly railway board vide letter dated अठारह सात दो हज़ार बीस have issued instruction regarding measure to be taken, और क्या-क्या मेजर्स लेने हैं कोविड नाइन्टीन सिचुएशन को देखते हुए रीओपनिंग जब होते हैं उसके बारे में भी अठारह सात दो हज़ार बीस के लेटर एक जारी किया गया था। For reopening of M D Z T I and specialised training institute following measures में भी टेकन। तो कौन-कौन से मेजर्स लेने हैं, तो फर्स्ट में है training programme as far as possible should be in online virtual mode, यानी जहां तक पॉसिबल हो आपकी जो ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है वो ऑनलाइन ही लिया जाए, वर्चुअल ही लिया जाए। अगर पॉसिबल नहीं है तभी ऑफलाइन यहाँ पे लिया जाएगा, वो भी प्रिवेंटिव मेजर्स के साथ। Detailed instructions for conducting all feasible training online have already been issued by railway board letter number इतना। तो जो आपके पहले भी कई नोटिस आ चुके हैं उसमें सारा कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया था कि कैसे कैसे आपको यहाँ पे ट्रेनिंग ओपन करने हैं।
सेकंड में है the reopening and functioning of multi disciplinary zonal railway training institutes and specialised training institutes will be under an officer not below the level of SAG. जब आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट होगी तो दोस्तों एक ऑफिसर के अंडर होगी और कम से कम उनका लेवल एसएजी के तहत होने चाहिए, यानी एसएजी तक का रैंक का होना चाहिए। इसके बाद to be nominated by the respective general manager, और जो भी जनरल मैनेजर होंगे railway के वो यहाँ पे नॉमिनेट उनको करेंगे एसएजी को। The nominated officer will supervise the facilities infrastructures at these training institutes and ensure that guidelines SOP issued by DOPT uh, and strictly complied with। और जो SAG होंगे वही यहाँ पे सारा कुछ फैसिलिटीज और इंफ्रास्ट्रक्चर होंगे उनकी देखभाल करेंगे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट ओपन करने के बाद। इसके बाद नेक्स्ट देखिए फोर्थ नंबर में while reopening these training institutes the following guidelines issued by ministry of home affairs vide order number इतना। तो जब आपकी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट ओपन हो जाएगी फ्रेंड्स तो ऐसे केस में जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से गाइडलाइंस जारी किए गए हैं उसको स्ट्रिक्टली फॉलो भी सभी कैंडिडेट को करने होंगे और जितने स्टाफ मेंबर होंगे उनको भी करने होंगे। कई जोन्स में तो आपका स्टार्ट भी हो चुका है ऑनलाइन ट्रेनिंग, कई जोन्स का अभी बचा हुआ है। अब देखिए section 55 of disaster management act 2005 के तहत यहाँ पे बोला गया है कि अगर कोई यहाँ पे रूल्स को वायोलेट करते हैं और कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं उसका उल्लंघन करते हैं तो ऐसे केस में जो आपके हेड ऑफ डिपार्टमेंट होंगे उन पाए जाएंगे, यानी उनको यहाँ पे दोषी करार दिया जाएगा और उनके ऊपर एक्शन भी लिया जा सकता है। तो इस प्रकार से मेंशन है। तो फ्रेंड्स आप लोगों की ट्रेनिंग रीओपन होने जा रही है, इसके रिगार्डिंग मिनिस्ट्री ऑफ railway की तरफ से एक और नोटिस आ चुकी है और यहाँ पे बोला गया है कि जहां तक पॉसिबल हो आपकी ट्रेनिंग होनी चाहिए वो ऑनलाइन या फिर वर्चुअल माध्यम से ही होनी चाहिए। अगर नहीं पॉसिबल है तभी फ्रेंड्स आपके यहाँ पे फिजिकल माध्यम से होंगे, वहां भी सारा कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स फॉलो करने होंगे सारे स्टाफ मेंबर को और स्टूडेंट को। इसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑफिसर को भी नियुक्त करने हैं जिनकी देखरेख में सारा कुछ यहाँ पे चलेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों लेटेस्ट अपडेट आ चुकी है ट्रेनिंग के रिगार्डिंग। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। कोई क्वेरी हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में।